दोस्तों, जब हम business ओपन करते हैं और हम देखते हैं कि बहुत सारे business फैसिलिटेटर हैं जो मेरी मदद कर रहे हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपने पढ़ा था वो था आरबीआई। और इसी तरह कुछ और ऑर्गेनाइजेशंस में लेके आया हूं। इस 20 Days Pledge में आपका सबका स्वागत है। नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन जिसकी हम बात करने जा रहे हैं वो है सेबी। फुल फॉर्म बोल दो भैया, security exchange board of India. कब फॉर्म हुआ था? फॉर्म तो हुआ था 1988 में, तारीख ध्यान रखना। आपका पहला एमसीक्यू हो सकता है 12 अप्रैल 1988। पावर्स कब दिए गए थे? 1992, जब इसका एक्ट पास हुआ था अपने घर में नहीं साहब, पार्लियामेंट में। और एक्ट पास हुआ था 1992, 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे से इफेक्टिव हुआ था 30 जनवरी 1992। दो अलग अलग डेट्स, 12 अप्रैल 1988 फॉर्मेशन एस्टेब्लिशमेंट हो चुका था। एक्ट से पावर दिए गए 30 जनवरी 1992। These are the two dates. काम क्या है? कैपिटल मार्केट को कंट्रोल करना। इसका पुराना नाम था सीसीआई। सीसीआई हटा और सेबी करके एक नया बोर्ड बनाया गया। सीसीआई का जो एक्ट था वो था CCI act 1947। This is your third MCQ. Headquarter साहब इसका मुंबई में है, इसके ऑफिसेज हैं अलग अलग रीजन में, नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में, साउथ में। ये जो है मेट्रो से ध्यान रख सकते हो, पहला न्यू दिल्ली, कैलकाटा, चेन्नई और आखिरी है अहमदाबाद। चलिए यहाँ अहमदाबाद एक नया है जिसका वेस्टर्न ऑफिस होगा। सीसीआई पहले था, सेबी के पहले ही हमने देखा, एक्ट का नाम था सीसीआई एक्ट 1947, ये ऊपर हमने पढ़ लिया था। सेबी जो एक बोर्ड है सर, मैनेज कौन करेगा? यार सेबी एक बोर्ड है तो हम बोल ही रहे हैं बोर्ड ही मैनेज करेगा। तो बोर्ड में कौन होंगे सर? मेंबर्स। मेंबर्स में एक होगा चेयरमैन। चेयरमैन का अपॉइंटमेंट किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। This is your another MCQ. Next दो मेंबर्स और होंगे जो आएंगे मिनिस्ट्री ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट की फाइनेंस और एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी से, अपॉइंटमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट ही करेगी। तो एक हो गया चेयरमैन, दो हो गए मेंबर्स। चेयरमैन के बाद होंगे दो मेंबर्स जो कहां से आएंगे? ऐसे लोग जो डील कर रहे हैं फाइनेंस और administration of companies act, nomination होगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। चेयरमैन के अलावा दो मेंबर, एक और मेंबर जो कौन होगा? ऑफिसर ऑफ आरबीआई, और इसका नाम प्रवोक किया जाएगा आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट है साल, एक चेयरमैन दो मेंबर, अगला व्यक्ति आरबीआई की तरफ से आएगा, आरबीआई उसको नॉमिनेट करेगी। और नेक्स्ट है पांच अदर मेंबर जिसमें कि तीन लोग होल टाइम मेंबर्स होंगे। तो ये बोर्ड का कंपोजिशन ध्यान रखना भैया, एक चेयरमैन सेंट्रल गवर्नमेंट, दो लोग कंपनीज एक्ट वाले सेंट्रल गवर्नमेंट, आरबीआई की तरफ से एक व्यक्ति, पांच लोगों में से तीन, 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 होल टाइम कहलाएंगे। ये था सेबी के बोर्ड का स्ट्रक्चर। और सेबी का मेन काम क्या होगा, उसके प्रियम्बल में जो मेन काम लिखा उसके लिए तीन वर्ड है boss, protect, promote and regulate. Protect किसको? इन्वेस्टर को। प्रमोट और रेगुलेट किसको? सर मार्केट को। कैपिटल मार्केट के लिए ये बॉडी बनाई गई तो protect the investor, promote and regulate the securities market. ये बात उनके प्रियम्बल में कही गई। तीन अलग-अलग तरह के ग्रुप्स को सेबी कंट्रोल करता है या लीड करता है। पहला जो लोग सिक्योरिटी इशू कर रहे हैं, दूसरा जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, और बीच में है मार्केट के इंटरमीडियरीज। श्योर यूजर, इशूअर वो जो कंपनी है जो सिक्योरिटीज इशू करती है, इशूअर वो जो सिक्योरिटीज इशू कर रहा है, जो इन्वेस्ट कर रहा है वो इन्वेस्टर मतलब जनता, और बीच में इन दोनों के वो है सारे फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज। ये तीन वर्ड आप ध्यान रखना। और सेबी के तीन तरह के पावर हैं, इस पे एमसीक्यू आ सकता है। हमने तीन ग्रुप्स के लिए एक शॉर्ट फॉर्म बनाया आई क्यूब, जिसमें आ गए इन्वेस्टर, इशूअर और इंटरमीडिएट्स। नेक्स्ट एल जे ई, तीन तरह के अलग-अलग रोल जो कि सेबी का बोर्ड रोल प्ले कर रहा है। पहला क्वासी लेजिस्लेटिव, क्वासी जुडिशियल और क्वासी एग्जीक्यूटिव, तीन अलग-अलग रोल। जब हम बोलते हैं लेजिस्लेटिव मतलब वो एक ड्राफ्ट करता है रेगुलेशंस को, पार्लियामेंट जैसी पोजीशन पे आ जाता है। सेकंड जुडिशियल मतलब रूल्स ऑर्डर्स पास करता है, और तीसरा है एग्जीक्यूटिव मतलब कई बार इन्वेस्टिगेशन भी करता है। तो तीन अलग-अलग word L J E, L is for legislation, J is for judicial, E is for executive. ये तीन अलग-अलग फंक्शंस हैं, ये भी आपके लिए एक एमसीक्यू है। तो चलिए नंबरिंग कर रहा हूं भैया मैं। ये है आपका फिफ्थ एमसीक्यू आरबीआई की अथॉरिटी का, ये है आपका sixth MCQ, this is your seventh MCQ and this is your eighth MCQ. छोटी-छोटी बातें आपको पकड़नी है, खत्म करेंगे इस बात को फिर। नेक्स्ट आप कई बार अगर सेबी आपके अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन कर देती है और आप सेबी के जजमेंट से सेटिस्फाई नहीं हो तो डायग्राम ध्यान से देखिएगा। अगर आप सेबी में हार जाते हो तो आप मूव करोगे S A T. S A T का फुल फॉर्म है सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल। वहां पे अपील कर सकते हो। तीन लोग इसमें होते हैं जिसमें जस्टिस जेपी, ध्यान रख लेना इतनी सी बात, जस्टिस जेपी जो है वो उसके हेड है। सेट में हार जाते हो, सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल में हार जाते हो अगर आप, तो आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप सुप्रीम कोर्ट जाकर दरवाजा खटखटा सकते हो कि माई बाप मेरे साथ अन्याय हुआ है, मेरी सुनवाई की जाए। तो तीन लेवल, सेबी सुनवाई करवाएगी, सेबी में हारे, सेट में जाओ, सेट में हारे, सुप्रीम कोर्ट तक आप जा सकते हो ऑर्डर्स के अगेंस्ट। ये था आपका पावर। नेक्स्ट, और सेबी के पावर क्या होंगे? यार सेबी के लिए मैं सिर्फ दो वर्ड यूज करूंगा। ये जो चार पांच पावर्स दिए ना, इसके लिए सिर्फ दो वर्ड सफिशिएंट है अपने को ध्यान रखने के लिए। वो है सेबी जो भी फंक्शन करेगी उसमें कहीं ना कहीं कोई फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज को लेकर करेगी या फिर स्टॉक एक्सचेंजेस को लेकर करेगी। अब कोई भी फंक्शन हो, आखिरी में दो वर्ड आने चाहिए, या तो फाइनेंशियल इंटरमीडियरी या फिर स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड कोई भी काम करेगी तो हम मान जाएंगे कि ये पावर किसका है, सेबी का है। तो मैं अंदर कुछ भी नहीं बढ़ा रहा, इसके अलावा आपको ध्यान रखना है सिर्फ दो वर्ड, सिर्फ दो वर्ड, इसके अलावा कुछ भी, कुछ भी ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, क्या business फैसिलिटेटर है? हाँ साहब, कैपिटल मार्केट का पूरा कंट्रोल किसके पास? सेबी के पास है। मार्केट में इशू कैसे होगा, आईपीओ कैसे आएंगे, एफपीओ कैसे आएंगे, स्टॉक एक्सचेंजेस कैसे वर्क करेंगे, बायलॉज क्या होंगे, Accounts कौन मेंटेन करेगा, ये सारे काम इन्हीं का तो है। तो सेबी फैसिलिटेटर है स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड, मार्केट से रिलेटेड, ओवरसीज मार्केट से रिलेटेड, ये सारे काम इनको ही करना। तो वापस से एक कॉमन वर्ड दे रहा हूं, कुछ भी हो जाए मार्केट वर्ड आएगा। तो एक और रामबाण, सेबी रोल में कैपिटल मार्केट आए, चाहे वो इंडिया का आए चाहे बाहर का, इसका मतलब वो फंक्शन सेबी का है। इतना सा एमसीक्यू आपको ध्यान रखना है, एक वर्ड पे पूरा पैराग्राफ यहां खत्म होता है। तो सेबी के इतने से रोल्स थे, दो अलग अलग वर्ड बता दिए मैंने आपको, फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरी और फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरी, स्टॉक एक्सचेंज और कैपिटल मार्केट। बस इसके अलावा दो तारीखें ध्यान रखना है, 12 अप्रैल 1988, 1988 और 30 जनवरी 1992, 30 जनवरी 1992। ये बात आपको ध्यान रखना। अपील दो लेवल पे जा सकती है, एसएटी और सुप्रीम कोर्ट। चलिए बॉस, नेक्स्ट है हमारे पास एक और बड़ी अथॉरिटी, वो है सीसीआई। कंपटीशन जमाने में चल रही है, हर जगह ही चल रही है, कॉम्पिटिटिव एज है, ये हम सब बोलते हैं। तो कंपटीशन कमीशन को सेट किया गया गवर्नमेंट के द्वारा टू, ये पहला MCQ, purpose to create and sustain fair competition in the economy. उचित कंपटीशन हो, सबको इक्वल ग्राउंड मिले, लेवल प्लेइंग फील्ड मिले, इसके लिए सीसीआई बनाया गया, ये ध्यान रखना। कंपटीशन दो तरह की होती है, एक डायरेक्ट जैसे पेप्सी और कोक, और एक इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट कंपटीशन की मारुति को लग रहा है कि अरे यार ओला उबेर कार अगर रेंट पे दे रही है तो फिर मेरी कार कैसे बिकेगी, कहीं ना कहीं मारुति उनसे भी कॉम्पीट कर रही है, इनडायरेक्ट कंपटीशन। नेक्स्ट तीन बातें ध्यान रखना, कंपटीशन प्रमोट होने के बेनिफिट होते हैं, तीन चार बातें हैं, मैंने आपको एलाइक वर्ड दिया, A L I Q E, एक एक करके इनके वर्ड्स देखते हैं। ई इज फॉर इफिशियंसी, ये जो लिखा हुआ, I is for innovation, L is for laggards. Laggards मतलब जो आलसी लोग हैं, जो कुछ भी एक्टिविटी नहीं करते, जो कुछ नया नहीं करना चाहते, उनको पनिशमेंट मिलता है कंपटीशन की वजह से। लेगार्ड्स वर्ड यूज किया। इसके अलावा हमने बात की क्वालिटी प्रोडक्ट बढ़ते हैं, ये ध्यान रखना। इसके अलावा ध्यान रखना ये वर्ड आएगा एक्सेप्टेबल क्वालिटी और अफोर्डेबल प्राइस, तो A is for affordable price हो गया। कंपटीशन के पांच बेनिफिट नाम देखते हुए समझ में आएगा, इनोवेशन, आई इफिशियंसी, लेगार्ड्स को पनिशमेंट करना, क्वालिटी प्रोडक्ट और अफोर्डेबल प्राइस। ये कंपटीशन का फायदा है, वरना आप और मैं बहुत सारे प्रोडक्ट आज महंगे दामों पर खरीद रहे होते। कंपटीशन एक्ट 2002 लाया गया कंपटीशन कमीशन को वर्किंग करवाने के लिए। कंपटीशन कमीशन एक्ट का ईयर ध्यान रख लेना, एक तो 2002 और इसको अमेंड किया गया 2007 में। क्यों बनाया गया ये एक्ट? ताकि ये जो कंपटीशन पॉलिसी आप सीसीआई के थ्रू अप्लाई करवाना चाह रहे हो, बेचारी वो अथॉरिटी के पास कोई एक्ट ही नहीं था, तो एक्ट लाओ ना, एक्ट लाएंगे तो, तो उनके पास क्या होगा, पावर्स आएंगे। इसी कंपटीशन कमीशन एक्ट के तहत सीसीआई का वर्किंग शुरू किया गया। तो ये दूसरा फीचर था, कंपटीशन को लेके अथॉरिटी भी बना दी और एक्ट भी बना दिया। फीचर्स क्या हैं? फीचर्स बहुत सारे हैं, पर मेरे लिए ये फोर्थ वाला सबसे इंपॉर्टेंट है। फोर्थ वाला फीचर ध्यान से देखिएगा। कंपटीशन कमीशन एक्ट ने पुराने एक लॉ को खत्म किया जिसका नाम था M R T P act 1969। Full form था मोनोपोलीज रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस। वापस से मोनोपोलीज रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस 1969 को एंड किया गया, उसकी जगह लाया गया कंपटीशन एक्ट 2002। बाकी सब बातें कॉमन है, वही फेयर प्रैक्टिस के लिए, वही कंपटीशन सस्टेन रहे, इक्वल ग्राउंड मिले, फ्रीडम ऑफ ट्रेड है, ये सारे वर्ड इक्वली आप लिख सकते हो। मैं आपको यहां भी एक रामबाण दूंगा जिससे छह वर्ड से आप समझ जाओगे कि हाँ ये क्वेश्चन कंपटीशन कमीशन और कंपटीशन एक्ट पर ही है। पर ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है हमारे लिए कि किस एक्ट को रिपील किया गया और कंपटीशन एक्ट लाया गया। सीसीआई एस्टेब्लिश किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, डेट ध्यान रखना फोर्टियथ अक्टूबर 2003। 14 अक्टूबर 2003 को ये बनाया गया। बॉडी कॉर्पोरेट, इसका मतलब अपने आप बोलो दो बातें सर, सेपरेट होगा लीगल एंटिटी, परपेचुअल सक्सेशन होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कितने लोग होंगे? चेयरपर्सन और 6 मेंबर्स, टोटल 7 लोग होंगे जिनका अपॉइंटमेंट कौन करेगा? सीजी। तीन बातें वापस से, 14 अक्टूबर 2003 कॉर्पोरेट बॉडी के रूप में परपेचुअल सक्सेशन होगा, सेपरेट लीगल एंटिटी होगी, कॉमन सील होगी, गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी, 7 लोग, सत्ते पे सत्ता 7 लोग, एक चेयरपर्सन और 6 मेंबर। कंपटीशन के ऑब्जेक्टिव क्या है मैं नहीं पढ़ा रहा, मैं आपको सिर्फ 4 वर्ड दूंगा, उससे आप कोई सा भी क्वेश्चन यहां पर सॉल्व कर लोगे, चाहे वो ऑब्जेक्टिव का हो चाहे वो फंक्शन का हो। देखिए वो रामबाण क्या है, ये वर्ड्स ध्यान रखिए, जब भी इनमें से कोई वर्ड आया आप समझ जाना कि ये सीसीआई के ऊपर क्वेश्चन है। सबसे पहला कंपटीशन, दूसरा कंज्यूमर या कंज्यूम, तीसरा ट्रेड, चौथा फेयर या अनफेयर वर्ड है ना, फेयर के साथ अनफेयर भी मैंने लिख दिया। जब भी आ जाए फेयर प्रैक्टिस अनफेयर प्रैक्टिस समझ जाना ये कंपटीशन के ऊपर क्वेश्चन है। और एक है एडवोकेसी, लोगों को एडवाइस करना, प्रमोशन करना, क्रिएट करना ताकि फेयर कंपटीशन का मार्केट क्रिएट हो सके। तो ध्यान रखिएगा ये हैं ये 6 वर्ड्स, ये आपके लिए रामबाण है, इनमें से कोई भी आप यूज करोगे आपको आंसर अपने आप मिल जाएगा सीसीआई। तो दोस्तों सीसीआई का चाहे फंक्शन हो चाहे प्रियम्बल, दोनों में बात तो इन्हीं वर्ड्स पे आएगी, आप अपने आप देख के समझ जाओगे कि ये प्रियम्बल ये फंक्शन जो है वो सीसीआई के ही है। नेक्स्ट है साहब, अचीव ऑब्जेक्टिव करने के लिए सीसीआई क्या क्या करता है। खास बात जो मैंने आपके लिए लिखी है ध्यान से देखिएगा, make the market work for the benefit and welfare of consumer. ध्यान से देखना, यहां पर इन्वेस्टर बोला होता तो मेरा वर्ड हो जाता सेबी। <laughs> ध्यान रखना मैंने रामबाण दिया आपको, अगर आप वर्ड्स पकड़ लोगे तो आप कोई सा भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। यहाँ अगर इन्वेस्टर वर्ड होता तो ये सेबी है, यहाँ कंज्यूमर वर्ड है तो सीसीआई, ये वर्ड अपने आप लिख दोगे। बाकी सब मैं नहीं पढ़ा रहा क्योंकि सब में कॉमन वर्ड्स है, वही कंपटीशन, वही फेयर प्रैक्टिसेस, उसी का प्रमोशन, मोस्ट इफिशिएंटली वर्क करवाना, ट्रेड को बढ़ावा देना, यही सब वर्ड्स उसमें आएंगे। सीसीआई क्या business फैसिलिटेटर है? बिल्कुल। फेयर कंपटीशन इकोनॉमी के लिए बहुत जरूरी है, it is a thriving factor. ये वर्ड थ्राइविंग से अंडरलाइन करना, वो गैप देंगे, dash is a key to thriving business sector. और competition, fair competition, untrue competition, unfair practice, ऐसा चार ऑप्शन कुछ भी दे सकते हैं। ध्यान रखिएगा, ये इंश्योर करता है कोई एग्जिस्टेंस ऑफ लार्ज और स्मॉल एंटरप्राइज। एक तालाब में छोटा मगरमच्छ भी रहे और बड़ा मगरमच्छ भी रहे, ये तभी पॉसिबल है जब कोई उनकी कंपटीशन को प्रमोट करे, उनकी कंपटीशन को प्रोटेक्ट करे और उनके बीच में फेयर कंपटीशन एनलार्ज हो, तब जाके कोई वर्किंग कर पाएगा, वरना यार बड़ा प्लेयर हमेशा छोटी मछली को खा जाएगा। ये है business फैसिलिटेटर के रूप में सीसीआई का रोल। तो दोस्तों सेबी और सीसीआई दो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन अभी आपने पढ़े, सिलेक्टेड वर्ड्स हम मैंने बताया आपको, अगर आप उन वर्ड्स को ध्यान रख लोगे तो ये टॉपिक हार्डली 5 मिनट के अंदर आपसे खत्म होगा और कोई भी ऑब्जेक्टिव आ जाए आपसे जरूर सॉल्व होगा, सिवाय डेट्स के। तारीखें ध्यान रखना जरूरी है। दोस्तों जब हम सेबी और सीसीआई का रोल देख चुके होते हैं तो अगली बात जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारी लाइफ की है वो है इंश्योरेंस। चाहे वो लाइफ का हो, चाहे वो व्हीकल का हो, चाहे वो स्टॉक का हो, business में ये बहुत जरूरी होता है। लाइफ इंश्योरेंस हमारा पर्सनल इंश्योरेंस होता है। Business फैसिलिटेटर के तौर पर आईआरडीए, एक बहुत बड़ी अथॉरिटी है। मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम देखने जा रहे हैं दो और बड़ी चीजें। एक है आईआरडीए से रिलेटेड, सबसे पहले उसको खत्म करते हैं। आईआरडीए एक ऑटोनॉमस बॉडी है, स्टेचुटरी बॉडी है, जिसका फॉर्मेशन इंश्योरेंस इंडस्ट्री की सुपीरियर अथॉरिटी के तौर पर, कंट्रोलिंग अथॉरिटी के तौर पर किया गया। एक्ट कब पास हुआ था साहब? एक्ट था इसका 1999 का, और पास अपने घर में तो हो नहीं सकता, तो पास हुआ था 1999 में पार्लियामेंट में। तो दो बातें इंपॉर्टेंट है, एक्ट का ईयर, एक्ट का पार्लियामेंट में पास होना। आईआरडी एक्ट 1999 अलाउ करता था कि प्राइवेट प्लेयर्स भी इंश्योरेंस सेक्टर में आए, लेकिन 26% का उनको इक्विटी का पावर था, और इसको बढ़ाकर 2014 जुलाई में, जुलाई 2014 में नरेंद्र मोदी सरकार इसका मतलब आ चुकी थी, तब बढ़ाकर इसको किया गया 49%। तो 26% से 49% फॉरेन सेक्टर्स की एफडीआईज को परमिट किया गया। यह था दो बड़ा डाटा, इस पे एमसीक्यू बन सकता है, आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आईआरडीए का मेन काम क्या है बॉस? देखो इंश्योरेंस सेक्टर कंट्रोल कर रहे हो ना, तो तीन चार कॉमन वर्ड देखिए, ये चार पांच कॉमन वर्ड हमको पढ़ने पड़ेंगे। पहला, इंश्योरेंस में हमेशा पे होती है प्रीमियम। मैंने अगर आपको प्रीमियम पे किया, इसका मतलब आप इंश्योरेंस कंपनी और मैं हूं पॉलिसी होल्डर। पॉलिसी होल्डर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना ही आईआरडीए का मेन काम है। प्रीमियम का कैलकुलेशन कैसे होगा, किस तरह से होगा, आईआरडीए। इंश्योरेंस वर्ड आ जाए आईआरडीए, री इंश्योरेंस वर्ड आ जाए आईआरडीए। और जब भी नुकसान होगा क्लेम्स वर्ड होगा कि क्लेम सेटल किए गए या नहीं। मतलब यार मेरा जो इंश्योरेंस है वो मैंने क्यों करवाया सर, आपको कोई नुकसान हो जाए तो, तो मैं कंपनसेशन मांग सकूं, तो मैं क्लेम मांग सकूं। और इसी को आपने कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट में भी पढ़ा था। तो भैया क्लेम्स मांगना, ये पांच वर्ड आपको आईआरडीए की पूरे नेचर, फंक्शन, रोल सब चीजों को डिफाइन कर देते हैं। चलिए एक बार देखते हैं और हम क्या-क्या याद रखेंगे। चलिए तो एक बार देखते हैं हम और क्या-क्या याद रखेंगे। एक मिशन स्टेटमेंट, इन्हीं पांच वर्ड्स पे मैं एक दो पढ़ देता हूं, जैसे कि पॉलिसी होल्डर्स का ध्यान रखना, ग्रोथ करना इंडस्ट्री की इंश्योरेंस के, इसके अलावा management इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाना, ये मैंने नया लिया क्योंकि इस पे हमारा ध्यान नहीं जाता। एमआईएस बिल्टअप करना इंश्योरेंस सेक्टर के लिए आईआरडीए का काम है। डाटा इकट्ठा करना, स्टेटिस्टिक्स देखना, ये आईआरडीए का काम है। क्लेम सेटलमेंट प्रॉपर हो रहे हैं कि नहीं, आईआरडीए का काम है। फेयरनेस, ट्रांसपेरेंसी प्रमोट करना आईआरडीए। तो इतने सारे वर्ड अपने को याद नहीं करना, अपना रामबाण, ये पांच वर्ड हमारे लिए सफिशिएंट है। ये जब भी आ जाए इसका मतलब रोल किसका है, आईआरडीए का। एक वर्ड और जो प्रूडेंशियल रेगुलेशन से यूज करते हैं, ये मैंने वर्ड इसलिए लिया कि कई बार ये वर्ड सेबी, ये वर्ड मैंने इसलिए लिया कि कई बार ये वर्ड आरबीआई के लिए भी कई बार यूज हो जाता है banking सेक्टर में भी, इसीलिए मैंने इसको अंडरलाइन किया कि आप ध्यान देना, अगर प्रूडेंशियल रेगुलेशंस वर्ड यूज हो तो वो आईआरडीए से रिलेटेड है। चलिए ड्यूटीज पावर फंक्शन का एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू ये है बॉस, सेक्शन कौन सा है जिसमें सारे ड्यूटीज पावर और फंक्शन दिए वो है सेक्शन 14, 14, 14। 14 सेक्शन है जो सारे रूल, पावर्स, ड्यूटीज, फंक्शन सब कुछ डिफाइन करता है आईआरडीए के लिए, और सारे पावर्स इन पांच वर्ड्स में कवर होते हैं। ये पांच वर्ड एक बार और ध्यान से देख लो, ये तुम्हारे लिए रामबाण है, बिल्कुल संजीवनी का काम करेंगे, हर तरह से तुम्हारी हेल्प करेंगे। Premium, policy holder, insurance, reinsurance, claims. नया वर्ड आपके लिए Specifying the code of conduct for surveyor and loss assessor. ये कौन है सर? ये वो दो लोग हैं, जब कभी आपको नुकसान होगा ना तो आप बोलोगे मेरा एक करोड़ का नुकसान हुआ, अरे तुम तो कुछ भी बत्ती दे दोगे, इंश्योरेंस कंपनी मान लेगी क्या? इंश्योरेंस कंपनी भेजेगी सर्वेयर को कि जाओ देख के आओ सचमुच इतने का लॉस हुआ है कि नहीं। तो ये भी वर्ड ध्यान रखना। ये दो पर्सन किस business से एसोसिएटेड, तो हम बोलेंगे ये आईआरडीए या इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड पर्सन्स हैं। इसके अलावा ये देखना कि आईआरडीए, इसके अलावा आईआरडीए एक और इंपॉर्टेंट काम करता है कि ऐसा ना हो कि इंश्योरेंस कंपनी खुद ही इंसॉल्वेंट हो जाए, जिन्होंने मेरा बीमा किया वो खुद ही डूब गए तो मैं भी डूब जाऊंगा भैया। तो मार्जिन ऑफ सॉल्वेंसी मेंटेन करवाना इंश्योरेंस कंपनी के लिए ये काम आईआरडीए का होता है। टैरिफ एडवाइजरी कमेटी को फॉर्म करना, उनको सुपरवाइज करवाना, ये भी उनका काम है। लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस business के परसेंटेज डिफाइन करना कि कंपनी कितना लाइफ इंश्योरेंस बुक करेगी, कितना general insurance in both the rural and social sector, ये भी उन्हीं का काम है। तो कुछ अलग हटके जो पॉइंट थे वो मैंने यहाँ बताया, सिर्फ रीड करके छोड़ देना। नेक्स्ट सर business फैसिलिटेट, अरे यार वही फिर बात आ गई, प्रोटेक्ट करना पॉलिसी होल्डर के इंटरेस्ट को, business को रेगुलेट करना, business को प्रमोट करना, इंश्योरेंस सेक्टर की बात करेंगे हम जब भी करेंगे। तो ये चार word, regulate, develop, protect and disseminate the information. वापस से चार word, regulate the industry, develop the industry, protect the interest of policy holder और disseminate the lot of information. ये चार इसके रोल हैं भैया। ये था आईआरडीए के ऊपर आपका कंटेंट, इससे ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। कोई भी एमसीक्यू तारीख के अलावा आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट, फंडिंग इंस्टीट्यूशंस कौन से होंगे? जो अभी तक आपने देखे वो थे non funding institutions, apex body हर अलग अलग सेक्टर की। फंडिंग इंस्टीट्यूशन में मेन है डेवलपमेंट बैंक। सर नाम ही डेवलपमेंट बैंक है, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। हाँ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है तो करेंगे क्या? डेवलपमेंट बैंक है, इसका मतलब ये उन लोगों को पैसा देंगे जिनके business ग्रो करवाने हैं, जो अपकमिंग business एंटरप्राइजेस हैं। This is your first MCQ. New और अपकमिंग business एंटरप्राइजेस को जो फंडिंग देगा वो होगा डेवलपमेंट बैंक। लेकिन डेवलपमेंट बैंक के पास खुद के पास पैसा कहां से आएगा? तो आपने मुझसे पढ़ा था कि आरबीआई सीआरआर और एसएलआर के थ्रू फंड को मैनेज करती है और वही फंड जाता है किसको? डेवलपमेंट बैंक्स को। ये डायग्राम ध्यान से देखिए, ये बात आपने आरबीआई के समय पढ़ी थी। सीआरआर एसआरआई को चैनलाइज करना, फंड्स को रोटेट करना डेवलपमेंट बैंक्स की तरफ। तो क्या सर डेवलपमेंट बैंक और कमर्शियल बैंक एक है? नहीं, ये आपका दूसरा एमसीक्यू, इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। कमर्शियल बैंक डिपॉजिट्स ले सकता है, डेवलपमेंट बैंक डिपॉजिट्स नहीं ले सकता। वापस से कमर्शियल बैंक पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, आप जानते हैं, बैंक में आपने भी एफडी करा रखी है, पापा ने तो कराई रखी है, अपनी औकात नहीं है तो कोई बात नहीं, पापा की तो है। डेवलपमेंट बैंक्स में हमेशा ध्यान रखना कि डिपॉजिट्स एक्सेप्ट नहीं होंगे, ये सबसे बड़ा अंतर है। इनको एक नाम और दिया गया, वो था परवेयर ऑफ क्रेडिट्स, ये तीसरा, पर ये न्यू और इमर्जिंग बिजनेसेस वालों के लिए ज्यादा हेल्पफुल है। एसएलआर सीआरआर के लिए क्या मैकेनिज्म है, क्या डेफिनेशन है? फोर्थ एमसीक्यू अपना, what do you mean by SLR, statutory liquidity ratio. Economics का कंसेप्ट आपका पड़ा हुआ है, डेफिनेशन बहुत सिंपल है।
Ratio of liquid assets of the bank to their deposit liability. Again किस किस के बीच में ratio? Liquid assets and their deposit liabilities. ये रेशियो की डेफिनेशन ध्यान रखना। ये क्या शो करेगा सर? ये शो करेगा कि बैंक की liquidity position, solvency position strong है या नहीं, क्या ये अपनी लायबिलिटीज या डिमांड लायबिलिटीज को मिट आउट कर पाएंगे या नहीं। तो ये तीन बातें आपको ध्यान रखना है। फिर सीआरआर की डेफिनेशन, सीआरआर जो है ratio of cash to the total deposit से, cash to the total deposit से जो बैंक को डेली बेसिस पे मेंटेन करना पड़ेगा। CRR will be maintain on daily basis. तो ये आपका एक और इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। अब देखो ये रेट बदलते रहते हैं आईसीआई के मॉड्यूल के हिसाब से। जो आखिरी रेट दिया उन्होंने 15 जनवरी 2020 का दिया, हम इसी को याद करेंगे। हमको नहीं मालूम है एग्जाम में वो कौन सा पूछेंगे, तो फिर रिस्क लेने से बढ़िया भैया जो मॉड्यूल में दिया हो ना वो पढ़ लो। सीआरआर का जो रेट था वो था 4% और एसएलआर का जो रेट था वो था 19%। 4% था सीआरआर, 19% था एसएलआर। तो CRR cash to total deposit और SLR liquid assets to deposit liabilities, दो अलग अलग ratio, important MCQ. Sir development bank का क्रिएशन कैसे हुआ, कैसे गवर्नमेंट के दिमाग में आया? तो शुरुआत हुई थी आईएफसीआई से 1948 में, गवर्नमेंट के दिमाग में पहली बार आया था 1948 में, आजादी के जस्ट बाद। आईएफसीआई बनाया गया कि भैया डेवलपमेंट करना है, business को पैसा कौन देगा, कैसे फंडिंग होगी, उसके लिए पहला ऑर्गेनाइजेशन आईएफसीआई। उसके बाद एक और आईसीआईसीआई बनाया गया जो बना था 1955 में, 7 साल बाद। और एक और बना था आईडीबीआई 1964 में, 9 साल बाद। तो वापस से 1948 से 7 साल, 1955, उससे 9 साल, 1964, पहला आईसीआईसीआई, दूसरा आईडीबीआई। हालांकि आप जानते हैं आईसीआईसीआई और आईडीबीआई ने अपने आप को कमर्शियल बैंक्स में कन्वर्ट कर लिया है, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो अब फिलहाल कौन बचा सर? आईएफसीआई। ये दो हट गए, बचा आईएफसीआई। आईएफसीआई 1948, आईसीआईसीआई 1955 और आईडीबीआई 1964। फुल फॉर्म आप सबको मालूम है, मालूम है? चलो बोलो। ICICI industrial credit and investment corporation of India, IDBI industrial development bank of India, इन्होंने अपने आप को कमर्शियल बैंक्स में कन्वर्ट कर लिया। फिर क्या हुआ साहब? फिर बनाई गई एक और ऑर्गेनाइजेशन आईएफसीआई के अलावा, वो है सिडबी। सिडबी है स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट बैंक। अब बोलो क्या है ये सर? डेवलपमेंट बैंक है, वेरी गुड। और सर ये स्मॉल इंडस्ट्रीज है, मतलब स्मॉल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करेगा। कर दोगे ना ऑब्जेक्टिव ऑफ सिडबी का कि सिडबी का प्रमोशन क्यों किया गया, इसको आईडीबीआई से अलग करके बनाया गया प्योरली स्मॉल इंडस्ट्रीज के फाइनेंसिंग के लिए। और एक और नाबार्ड, 1982 में ये ऑर्गेनाइजेशन सेट हुआ, नाम बोलो national bank, okay national for agriculture and rural development. इसके नाम में ही जादू छुपा है कि एग्रीकल्चर या रूरल सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए, वहां की फंडिंग के लिए, वहां पर प्रमोशंस के लिए, business प्रमोट हो, फंडिंग प्रमोट हो, चैनलाइज हो क्रेडिट, उसके लिए नाबार्ड को सेटअप किया गया 1982। तो भैया चार बातें पढ़ी, आईएफसीआई 1948, आईसीआईसीआई 1955, आईडीबीआई 1964, दोनों हट गए, कमर्शियल बैंक हो गए। आईडीबीआई का एक हिस्सा बना सिडबी, जिसका काम है स्मॉल इंडस्ट्रीज को डेवलपमेंट करवाना, और एक बना नाबार्ड अलग से, वो है 1982।
नाबार्ड अपेक्स डेवलपमेंट बैंक मानी गई, हेडक्वार्टर इसका मुंबई है, आराम से आप याद रख सकते हो ये बात, ये भी आपके लिए एक एमसीक्यू का काम करेगा। कुछ इंपॉर्टेंट बातें देखते हैं, तो ये हमारा सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ एमसीक्यू यहाँ से निकला। टेंथ नाबार्ड का फुल फॉर्म आ सकता है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, वो मुंबई में है, ये ध्यान रखना। टारगेट बहुत सिंपल, ये वर्ड याद रहेगा तो आप नाबार्ड का कोई सा भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। वर्ड है क्रेडिट फॉर एग्रीकल्चर पहला word, and other economic activity in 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 rural areas in India, मतलब पूरा का पूरा फोकस एग्रीकल्चर, उससे जुड़ी हुई एक्टिविटी कहां पर, कहां पर, कहां पर, भारत के रूरल एरियाज के लिए ये एक्टिविटी होगी। और ये मेंबर है, member of alliance of financial inclusion, ये अलग से क्वेश्चन आ सकता है इसलिए मैंने लिखवाया। तो दादा इसके साथ बहुत सारे करीब करीब चार हजार ऑर्गेनाइजेशन जुड़े हुए हैं नाबार्ड, पिछले तीन दशकों से, तीन डिकेड से बहुत बढ़िया काम कर रहा है। फोकस पूरा का पूरा रूरल है। रूरल में आती है तीन बातें और, पहला कॉटेज, दूसरा स्मॉल और तीसरा विलेज। वापस से रूरल में पार्ट हुआ क्या क्या, कॉटेज, स्मॉल और विलेज, कॉटेज, स्मॉल और विलेज, कॉटेज, स्मॉल और विलेज। ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि नाबार्ड इस इंडस्ट्री को ज़्यादा फोकस कर रहा है। इसके अलावा बॉस ज़्यादा कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक ही वर्ड जो मैंने हाईलाइट किया, देखो कौन सा, रूरल। जो भी एक्टिविटी नाबार्ड करेगा उसका हिट आखिरी में कहाँ जाना चाहिए, उसका पर्पस आखिरी में किसका प्रमोशन, किसको डेवलप, किसको प्रोटेक्ट करना होना चाहिए, वो है रूरल फंडिंग, रूरल इन्वेस्टमेंट को। देखो अब जितने भी फंक्शंस आप यहाँ से पढ़ोगे, अब जितने भी फंक्शंस आप यहाँ से पढ़ोगे उसमें सब में यही बात आएगी। पहला अपेक्स फाइनेंशियल एजेंसी, फिर वही रूरल एरियाज, फिर से रूरल एरिया है। कैपेसिटी बिल्डिंग करना, ये भी रूरल एरिया में है, ये भी रूरल एरिया में। फिर बाकी सारी चीज़ें, लाइजनिंग विद गवर्नमेंट एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हो सकता है, आरबीआई सारी पॉलिसीज को फॉर्मुलेट करवाना रूरल सेक्टर के लिए आरबीआई के साथ मिलके, ये भी वापस टारगेट है रूरल। इसके अलावा जितने वर्ड्स है सब में रूरल वर्ड इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना। नाबार्ड का कोई भी क्वेश्चन आए तो किसको हिट करेगा, कहीं ना कहीं rural, village, cottage industry, small industry, इनको ही हिट करना चाहिए। तो आपका ये सारा पार्ट यहाँ हो गया। साथ ही साथ रूरल अपलिफ्टमेंट के लिए बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस को ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है, तो ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी है। साथ ही साथ एक बात और भैया, इसका एक और काम, इट रेगुलेट्स द, ध्यान से सुनना, it regulates the cooperative banks, the RRBs, RRBs का फुल फॉर्म बोलो regional rural banks, and manage talent acquisition. लोग चाहिए कि नहीं, एचआर डिपार्टमेंट, मेरे को एम्प्लॉय चाहिए, क्या से होगा, वो होगा आईबीपीएस एग्जाम के थ्रू। आईबीपीएस का फुल फॉर्म साइड में देखो क्या लिखा है, institute for banking personnel selection. वापस से institute for banking personnel selection, और वर्ड है यहां पर सी डब्ल्यू ई, जिसका फुल फॉर्म है common written exam. IBPS C W E के थ्रू ये लोगों को रिक्रूट करते हैं, तो आईबीपीएस और C W E common written exams. NABARD को पहचाना जाता है उसके एसएचजी बैंक लिंकेज प्रोग्राम के तहत भी। क्या करा बॉस इन्होंने, एसएचजी ग्रुप्स बनवाए। क्या मतलब, स्वयं सहायता समूह, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स इन्होंने क्रिएट करवाए। इस एसएचजी के थ्रू मेनली इन्होंने पुअर वुमेन, गरीब महिलाओं को, गांव की महिलाओं को फाइनेंस प्रोवाइड किया और उनका डेवलपमेंट करवाया, उनके business को प्रमोट किया, ताकि वो लोग लोन लेने के लिए भटके ना। बैंक और उस एसएचजी के बीच की लिंक थी वो थी नाबार्ड। साथ ही साथ दूसरे और रूरल एरियाज क्या हो सकते हैं, जैसे कि natural resource management programme, इसको एनआरपीएम बोलते हैं, वाटरशेड डेवलपमेंट करवाना, ट्राइबल डेवलपमेंट करवाना, फार्म्स इनोवेशन करवाना, ये सब भी नाबार्ड ने फंड के थ्रू डेडिकेटली काम करवाया। तो रूरल पूरा बेस है, कोई भी क्वेश्चन हो रूरल वर्ड आप ध्यान रखना। और एक वर्ड यहां से लिया आपने, वो है cottage small and village industry. IBPS का फुल फॉर्म और सीडब्ल्यू आज तक पूछा नहीं है पर आ सकता है। तो नाबार्ड में इससे ज़्यादा हमारे पास डिस्कस करने को कुछ भी नहीं है। फॉर्मेशन का ईयर ध्यान रख लेना, वो था 1982। पहली बैंक आईएफसीआई थी डेवलपमेंट के नाम पर। यह था फंडिंग इंस्टीट्यूशन का समरी। इतना अगर आपने पढ़ लिया ना, और सीआरआर एसएलआर 4 और 19 ये याद रख लोगे तो हमारा काम हो गया। ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल आएंगे, जो मैंने क्रक्स दिए हैं, जो मैंने रामबाण वर्ड्स दिए, बस आप उनको ध्यान रख लो, आप कोई भी ऑब्जेक्टिव कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, अपना ध्यान रखिएगा। राधे राधे।